Hey guys welcome back to the new video इस वाली वीडियो में एक बंदा मेरे को दो दो बार मारने वाला है और दोनों ही बार वो मेरे को देखता नहीं है इतना ज्यादा फ्रॉस्टेट हो गया मैं उस बंदे से बस देखना guys पूरे पूरे मिलिटरी पेस में उसको मैं ही मिला था वो भी एक नहीं guys दो दो बार यहापर मैंने दो बंदो को फिनिश किया उसके बाद मैं नीचे आ जाता हूँ अब भी कहीं पे भी आपको यह दिलेगा guys कि मैं मरने वाला हूँ ठीक है पूरे मैच में फुल बंदो कमाता हूँ मैं लेकिन फिर पता नी कहां से suddenly वो बंद आता है मिले को देखता भी नहीं है hacker की तरह आके मार के चला जाता है वो भी एक नहीं दो दो बार और same बंदा कैसे मिले को यह समझ नहीं आ रहा बस देखते हैं आना आपको अभी उतुना समझ नहीं आ रहा होगा लेकिन जब वो सीन आएगा आपके आपकों के सामने तो वो देखनो बिल्कुल मतलब मस्ट है वो तो पहले तो ये देखो कि अपन मिलिट्री पेस से कैसे सब बंदों का सवाया करते हैं एक एक करके टाइमिंग देख रहे हैं बंदे की जैसे मैं बाहर वाले बंदे को मानने के लिए गया ये वाला बंदा तुर्ण था कि मेरे उपर पुश कर दे था बट मिल्कुर तो इसका पहली सही अंद आ गया था खैर ये वाला बंदिंग आल्मोस्ट अब जाके खाली हो चुका है है के ये वाले बंदे को ळिए गया ये वाली बंदिंग एकदम मस्कल तो डही फटी सिर्लश कर रहा दी विद्र अब वंचर्ण तहा वह सकता था लेकिन दो बंदे मिराय तो और ये इंको अकल आ गई कि ऐसे नहीं है लेकिन फिर एक बंदा फिनिश वोते हैं इनको फिर घुसा आ गया और फिर से सब आ जाते पुश करने कोई बात नहीं अभी तीन बंदे मारें इनके चौथा बंदा भी ही कहीं मिलेगा हमको लेकिन वह चौथा बंदा ही शायद इनकी टीम का वह वाला बंदा था जो मिरेको एक नहीं बल्कि दो दो बार मारने वाला है और आप लोगों को एक चीज नौट करने है गाइस जो भी बंदा मेरे को मारने वाला ने इस मैच में दो दो बार क्या मैंने उसको मारा है पहले अब इसको मैंने finish तो कर दिया guys बट मेरे को कहीं न कहीं ऐसा लग रहा था कि जैसे वो उचल रहा हो बट क्योंकि guys जैसे मैंने उसे देखा तो मैंने उसको knock कर दिया और उसके बद फिनिश कर दिया इतना time भी नहीं मिला सोचने को क्योंकि इसका जो बंदा है वो सामने वारे building में है मेरे को लगा शयद उसको बचाने आ रहा होगा तो जो भी बंदा था वाई sorry अतल्या जान बुचके नहीं वारा यार अब यहां पर देखना क्या scene होता है मेरे सामने guys पूरे चार kill थे लेकिन बस देखो कहां से मारती है इस बंदे नहीं मेरे को और इस बंदे का नाम याद रखना guys कुछ तो था यार मिस्टर स्क्वाइड बोलके अंच वाईटी ऐसा ही कुछ था खेर जाद रखना इस बंदे को अब आते इस building में दो बंदे हैं आपे पुश करते हैं इनके उपर एक को निप्टा दिया guys अभी अभी उत रहा हूँ उजी हाथ में सिर्फ जादा कुछ और है नहीं एक बंदा उपर है वो शायद जोर्जोपूल में किसी को हीट कर रहा है वी एसस से नहीं मरेगा वाई जोर्जोपूल में बंदा अच्छी वैपन है नि मैंने बैरल तो उठाई है अभी लेकिन कॉंफिडेंस नहीं आ रहा है यार इन वैपन के साथ मिर को पर जाने तो पड़ेगा guys I think क्लोज में ही बैरल से निप्टाने बढ़ेंगे तो मैं डिसाइड करता हूँ जाने का बट तब आती है यह बगई और इस बगई को क्या करते पन देखो लेकिन दिक्कत पता कहां आ जाती है guys तोड़ी सी लालच अब मैंने सुचे यार अच्छी वैपन अगर मिल गए तो फिर पुछ तो कर पाऊँगा यह बड़े मैच में दो दूबार सीम बंडे ने मारा वह भी मेर को कहीं आता पता नहीं यार मतलब मिलिटरी बेस में भी वह कहां से मार गया और यहां भी देखो ना कहां से मारा उसने मेर को पता ही नी चला फिलाल यहां पर अमीर अमीर लॉंडो को भरते हैं थोड़ा इस बंदे के पूरी टीम निप्टाएंगे गाईज तीन बंदे निकल चुके हैं गाईज इनके दो तो भाई वह अच्छी वाले सूट वाले थे पदा नहीं रेवन सूट बोलते हैं उसको शयद कुछ इसा ठैर सूट का नाम जरा कमेंट सेक्शन में लिए लिए लिको तब तक आखरी बंदे को अभी निप्टा दिया चलो यह अमिर लॉंडा भी गया गाईज चलो अभी सारे के सारे निकल चुके हैं इनका सूट उठा नी सकता है वरना पहन लेता मैं पता मैं थे चुरा चुरा के सूट ही पहनता रहूं पता सबके अब देखना गाईज यह फाइट बहुत जादा लंबी चलने वाली है फिलाल क्योंकि इतना गंदा मारा था न मैं दो मैंचों में बार बार चलो माही भाई को निप्टा दिया उसकी टीम भी वहां लटा दी गाईज दू तरफा बटरी माही भाई की टीम को चलो निकल गए है सारे के सारे एक बचावा आई तिंग वापे और माही भाई गाली दे रहा होगा पता मेरे को जो भी है खैर एक और है और माही भाई का एक और साती नोक कर दिया हमने यह आपे लेकिन गाईज यह घर के अंदर बन दा था ना इसको चैन नहीं था पता आगे गाई स्मोक डाल दूगा मैं सामने एक तो माही भाई जो नोक कर रहा है न मैने यार उसकी टीम के बंदे को अगर एक बंदा जिन्दा रहा है तो उसी वहली वाल से मारेगा वो मिल गूप काम करते गाईज यहाँ पर स्मोक थोड़ी ज्यादा कर लेते हैं मिल को डर स भाई सारे के सारे धीट हैं याँ पे बता सब मैं भी अपनी बिल्डिंग से नियल रहा है बीच वाले भी नहीं तो बड़ी से मॉले वॉली येड वेट बंग बारूट सब पतक जिये गाई इस में की बिल्डिंग है लेकिन निकले निवा वहां से एक वह दूर सुचो बंदा मार रहा ना गाइस वह भी वहां से नहीं हील रहा पता उसकी पूरी टीम लगी पड़ी है नौक करने में यह बीच वालों की तो बैंड बज रही है पता है इनको मैं यहां से नौक कर रहा हूं विचारी भागे पड आबे गाइस अब को दिखाया है भी निवाली इंट बार और वहाँ वह हो वह सवने वाली नँक करें पड़े भी इधर से नोक करें पड़ा हूं सब भई यह दूसरे के खुराने में मैं भी लगां हूँ यापे खुराने में यह बीच वाले पीटरे गाइस बीच वाले गाइस कहीं के निरहरे मता वो उधर जा रहे तो उधर से पड़ रही इधर तो मैं हुए उनके अब बगई बगई लेके निकल रहा गाइस एक गुंदा दिखते हैं जरा मार पाता है इसको कि दिख क्यों नहीं रावर कोई अभी दिखतो जाने चाहिए गाइस के बीचार अब बगई वाले इसकी किस्मत कराब है जाया है इस गभी निपटा दिखा दिया मैंने इस lagव अब क्या कहें मैं कुद यहां पूस चुका हूँ अब क्या करूँ अब वहां पना निपटने के बाद ना मैं इन्वाली बदिक्स li ये भी बिचारा गाली देर होगा यार ओ भाई क्या गजब निर्मा रहा है इस बंदे ने मिलको मनला फाइरिंग के बिच में मिलको शुनाई नहीं दिया यार उसने पिन कब कीची गाईस बस अब गाईस दुबारा नी मरना उस बंदे से मैंने नाम याद रुक लिए आजकल ऐसा बहुत हो रहा है मैं एक बंदे से दुबारा मर रहा हूं वह भी सेम तरीके से अब जहाज की आवाज में इसको सुनाई नहीं दिया तो फिनिश कर दिया इसको पूरा अब विचरा दूसरा भी गया फाल तुमें अभी वो दूनों लड़ रहेंगे बता कि भाई तुने कवर ने दिया ये बंदा बिल्कुल ही बहरा था बता अंदर वाला खेर अब मैं यहाँ पर चट जाता हूं चारो तरफ फिर से फाइरिंग हो रही है पोचिंग के में एक अब बिल्कुल राइट ही बंदा है और वह आवाज में लेट से आई खेर यही तब वीडियो गाईज आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको अच्छी लगी तो बताने में को कमेंट सेक्शन में बाकी हम मिलदाए एसे को नेक्स वीडियो में तब आपको अच्छी लगी तेक्यर और गुद बाई गाईज